अभी कुछ दिनों पहले खबर बहुत वायरल हुई थी कि पाकिस्तानी प्रेजेंटर Zainab Abbas भारत छोड़कर बीच क्रिकेट विश्व कप में ही बाहर चली गई, जबकि वो आईसीसी की तरफ से आई थी। और इसका कारण था कि भारत में हुई एक कंप्लेंट जो कि उनके कुछ पुराने ट्वीट्स को लेकर हुई थी, जिसमें कि उन्होंने हिंदू विरोधी ट्वीट किए थे। ऐसे लोगों को मतलब कुछ बोलना नहीं चाहिए, सीधे इनके पेट पर लात मारनी चाहिए और यही चीज़ इस केस में भी हुई थी। अब Zainab Abbas के जैसे ही पेट पर लात पड़ी तो देखिए अब वही माफी मांगने लगी। खबर यूं आई है कि भारत विरोधी अपने पुराने ट्वीट्स की आलोचना होने के बाद वनडे world cup 2023 के बीच में ही छोड़ने वाली पाकिस्तानी प्रेजेंटर Zainab Abbas ने अब माफी मांगी। उन्होंने ट्विटर पर लिखा कि मुझे अपने पोस्ट को लेकर गहरा अफसोस है। उन्होंने आगे कहा कि मुझे ना तो भारत से जाने के लिए कहा गया और ना ही मुझे निर्वासित किया गया है। इसका मतलब सीधा सीधा यही है कि मैडम को खुद ही समझ में आ गया था कि यहाँ से हमें पतली गली से निकल लेना चाहिए, वरना हमारे साथ कुछ भी हो सकता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि Zainab Abbas की तरह जो बाकी लोग हैं जो हिंदू देवी देवताओं का अपमान करने में बिल्कुल नहीं हिचकिचाते हैं, हिचकिचाना शुरू कर दीजिए।